Hello friends, welcome to Root. दोस्तों, आज के वीडियो लेक्चर में हम इंडियन ज्योग्राफी का एक महत्वपूर्ण टॉपिक भारत के जो प्रमुख द्वीप समूह हैं इसके अंतर्गत अण्‍डमान निकोबार द्वीपसमूह को बहुत ही डिटेल में डिस्कस करेंगे। इसके पहले हमने या फिर इसके पहले वाले लेक्चर में हमने भारत के जो प्रमुख अपतटीय या फिर ऑफशोर island है इनको डिटेल में डिस्कस किया था। यदि आपने वो वाला प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो आप वो देख सकते हैं। इसके अलावा आज का जो ये हमारा लेक्चर है बच्चों, जितने भी आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं, यूपीएससी हो, स्टेट पीसीएस हो, रेलवे हो, एसएससी हो, सेंट्रल का एग्जाम हो या फिर स्टेट लेवल का एग्जाम हो, सभी एग्जाम के लिए बेनिफिशियल होने वाला है, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें। चलिए सीधे टॉपिक को स्टार्ट करते हैं और इस टॉपिक को हम स्टडी करते हैं। तो देखिए, अण्‍डमान निकोबार द्वीपसमूह की यदि हम बात करें तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि आखिर भारत में कहाँ स्थित है, क्योंकि भारत की टेरिटरी में आता है, भारत के क्षेत्र में आता है, भारत के अंतर्गत आता है, तो कहाँ पर ये सिचुएटेड है। तो देखिए, यहाँ पर मैंने बताया ये हमारा इंडिया का मैप है। आपको हमारे इंडिया में दो प्रमुख सागर देखने को मिलते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो बंगाल की खाड़ी आपको देखने को मिलेगी, बंगाल की खाड़ी या फिर बे ऑफ बंगाल आपको देखने को मिलेगी, है ना, ईस्ट में। और यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको अरेबियन सी या फिर अरब सागर देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको अरब सागर देखने को मिलेगा पश्चिम में, ठीक है। बाकी नीचे आपको हिंद महासागर देखने को मिलेगा, हिंद महासागर का ही ये पार्ट है, ठीक है। तो बंगाल की खाड़ी में ही एक भारत का सबसे बड़ा द्वीप समूह है, है ना, जो कि छोटे बड़े द्वीपों से मिलकर के बना है। देखिए, द्वीप समूह क्या होता है, यदि किसी जलीय निकाय के बीच में सिंपल एक कोई द्वीप है तो उसको हम द्वीप बोलेंगे, और एक से अधिक ब-, अ, काफी सारे द्वीप है तो उनको हम क्या बोलते हैं, द्वीप समूह बोलते हैं। ये पहले भी हमने कई बार डेफिनेशन डिस्कस की है, ठीक है। तो ये भारत का जो अंडमान निकोबार है ये भारत का सबसे बड़ा द्वीप समूह है। करीब यहाँ पर 572 द्वीप है, है ना, छोटे बड़े द्वीपों को मिलाकर यहाँ पर 572 लगभग यहाँ पर द्वीप है। और कहाँ पर स्थित है, बंगाल की खाड़ी में सिचुएटेड है या फिर स्थित है, आपको याद रखना है, ठीक है। तो चलिए इसके बारे में आज हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। इसके अलावा यहाँ पर आप मैप देख सकते हैं, आगे हम और भी एक एक चीजें यहाँ पर डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो देखिए, यह बंगाल की खाड़ी या फिर बे ऑफ बंगाल में स्थित भारत का सबसे बड़ा द्वीप समूह है। करीब 572 द्वीप यहाँ पर है, है ना। अब 572 बच्चों यहाँ पर island तो हैं, लेकिन सभी द्वीपों में लोग निवास नहीं करते हैं। बहुत कम द्वीप ऐसे हैं जहां पर लोग निवास करते हैं। इसका मैक्सिमम पार्ट लगभग 86% जो अंडमान निकोबार का भाग है इसमें ये वनों से आच्छादित है या फिर जंगलों से घिरा हुआ है, ठीक है। इसके अलावा इसका लगभग देखिए 86% जो हिस्सा है वो जंगलों से घिरा हुआ है, वनों से घिरा हुआ है। इसके अलावा यहाँ पर काफी दुर्लभ प्रकार की वनस्पतियां भी पाई जाती हैं, ऐसे प्लांट्स पाए जाते हैं और जो कहीं आपको देखने को नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो काफी दुर्लभ वनस्पतियां भी यहाँ पर देखने को मिलती हैं। और इसकी जो कैपिटल है, इसकी जो राजधानी है वो क्या है, पोर्ट ब्लेयर इसकी कैपिटल है, ठीक है। तो कैपिटल से भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आता है, तो ये बात भी आपको याद रखना है कि अंडमान निकोबार की कैपिटल क्या है, पोर्ट ब्लेयर है। इसके अलावा जो अंडमान निकोबार है बच्चों, हमारे यहाँ टोटल 8 यूनियन टेरिटरी हैं, है ना। तो 8 यूनियन टेरिटरी में से एक यूनियन टेरिटरी अंडमान निकोबार भी है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये कुछ जनरल से फैक्ट थे, चलिए आगे डिस्कस करते हैं।
अब देखिए यहाँ पर ये मैप है अंडमान निकोबार का, एक बार आप देख लीजिए, ये पूरा अंडमान निकोबार island है। देखिए जो अंडमान निकोबार island है ना बच्चों, इसमें एक तो उत्तर में आप देखेंगे तो ये आपको इस मैप में दिख रहा है, इसको हम बोलते हैं अंडमान island, ठीक है। और दक्षिण में आप देखेंगे तो है मिलेगा आपको निकोबार island, और इनको साथ में मिला करके बोला जाता है अंडमान निकोबार island, ठीक है। अब अंडमान निकोबार में मेन मेन कौन कौन से द्वीप हैं तो इनको जरा एक बार हम देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर आपको यदि अंडमान island की यदि आप बात करेंगे तो यहाँ पर उत्तरी अंडमान मिलेगा सबसे पहले, ये उत्तरी अंडमान मैंने सर्कल बना दिया। फिर आपको मध्य अंडमान मिलेगा, ये मध्य अंडमान। जितने भी अंडमान निकोबार द्वीप समूह है उसमें सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है, मध्य अंडमान या फिर मिडिल अंडमान। फिर दक्षिणी अंडमान आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। जो पोर्ट ब्लेयर यहाँ की कैपिटल है ये इसी दक्षिणी अंडमान में स्थित है ना, दक्षिणी अंडमान में स्थित है। इसके अलावा सबसे नीचे फिर आपको लिटिल अंडमान मिलेगा। तो ये अंडमान island है या फिर अंडमान जो द्वीप समूह है, इसमें ये चार मुख्य द्वीप हैं, उत्तरी अंडमान, मध्य अंडमान, दक्षिणी अंडमान और लिटिल अंडमान, ठीक है। ये चार मुख्य द्वीप है। इसके अलावा भी बहुत सारे द्वीप हैं, जैसे यहाँ पर रटलैंड island है, बैरन island है, ये सब हम आगे एक एक करके डिटेल में डिस्कस करेंगे। इसके अलावा एक और कौन सा है, निकोबार island या फिर निकोबार द्वीप समूह। इसमें कौन कौन से प्रमुख द्वीप हैं, तो इसमें एक ग्रेट निकोबार है जो सबसे लास्ट वाला द्वीप है, जहां पर इंदिरा पॉइंट स्थित है, भारत का सबसे सुदूरस्थ बिंदु। इसके अलावा निटिल, लिटिल निकोबार यहाँ पर स्थित है, है ना, और यहाँ पर कार निकोबार। तो ये तीन प्रमुख द्वीप निकोबार द्वीप समूह के अंतर्गत आते हैं। अब इनमें और कौन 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 सी चीजें यहाँ पर स्थित हैं, ये सारी चीजें हम आगे एक एक करके डिस्कस करेंगे। तो ये जनरल से मैंने आपको यहाँ पर मैप बता, बता दिया है, ये बंगाल की खाड़ी में स्थित है, ठीक है। चलो चलिए अब एक एक करके डिस्कस करते हैं। देखिए अंडमान निकोबार में चार मुख्य द्वीप शामिल हैं, ठीक है, चार प्रमुख द्वीप हैं जो अभी मैंने बताया। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं अंडमान की, ठीक है। अंडमान, देखिए अंडमान निकोबार द्वीप समूह जो है बच्चों, ये दो प्रमुख द्वीप समूहों से मिलकर के बना है, अंडमान द्वीप समूह और निकोबार द्वीप समूह। तो सबसे पहले हम अंडमान द्वीप समूह की बात कर लेते हैं। तो जो अंडमान द्वीप समूह है, यहाँ पर चार मुख्य द्वीप हैं। तो सबसे पहला द्वीप है उत्तरी अंडमान, ठीक है, उत्तरी अंडमान। तो अंडमान के अंडमान द्वीप समूह के सबसे उत्तर में उत्तरी अंडमान स्थित है। इसकी ऊंचाई, इसकी सबसे ऊंची चोटी जो है सैडल पीक, वो यहीं पर आपको देखने को मिलेगी, 732 मीटर इसकी ऊंचाई है, ठीक है। अब क्या बात बोली जा रही है, देखिए ये उत्तरी अंडमान है, ठीक है, ये उत्तरी अंडमान है, ठीक है, सबसे उत्तर में जो स्थित है उसको हम उत्तरी अंडमान बोलते हैं। और जो पूरे अंडमान निकोबार की सबसे ऊंची चोटी है, है ना, जिसका नाम क्या है, सैडल पीक। इसका नाम क्या है, सैडल पीक। यहाँ पे मैं लिख देता हूं एक और बार, सैडल पीक। ऊंचाई कितनी है, 732 मीटर। वो आपको उत्तरी अंडमान में ही देखने को मिलेगी। एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा बच्चों कि अंडमान निकोबार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, सैडल पीक, या फिर इसकी ऊंचाई भी पूछ लेता है, सैडल पीक की हाइट कितनी है, 732 मीटर। तो दो सौ, दोनों पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये हो गया उत्तरी अंडमान।
आगे बात करते हैं, अगला द्वीप है मध्य अंडमान, मिडिल अंडमान, ठीक है। तो ये बीच में आपको जो दिख रहा है इसको हम बोलेंगे मिडिल अंडमान, ठीक है। इसकी विशेषता क्या है? मध्य अंडमान अंडमान निकोबार द्वीप समूह का सबसे बड़ा island है। जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि अण्‍डमान निकोबार द्वीपसमूह करीब five seven two, five seventy two या फिर लगभग 572 छोटे बड़े द्वीपों से मिलकर के बना है, ठीक है। तो इन सभी द्वीपों में जो मध्य अंडमान या फिर मिडिल अंडमान द्वीप है बच्चों, ये वाला, ये सबसे बड़ा द्वीप है, आपको याद रखना, ठीक है, अकॉर्डिंग टू एरिया। चलिए आगे बात करते हैं। आगे है दक्षिणी अंडमान द्वीप। तो इसकी विशेषता क्या है? यहाँ पर जो इसकी कैपिटल है पोर्ट ब्लेयर, अभी भी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था, तो वो दक्षिणी अंडमान में ही स्थित है, ठीक है। यहाँ पर जरा देख लेते हैं हम, <clears throat> देखिए ये दक्षिणी अंडमान है, है ना, ये दक्षिणी अंडमान है यहाँ पर, और ये इसकी कैपिटल पोर्ट ब्लेयर यहाँ पर स्थित है, ठीक है। आपको दिख रही होगी ये पोर्ट ब्लेयर यहाँ पर स्थित है दक्षिणी अंडमान में। तो एग्जाम में क्वेश्चन आएगा जो पोर्ट ब्लेयर है ये किस द्वीप का हिस्सा है या किस द्वीप में स्थित है, तो दक्षिणी अंडमान में स्थित है, ठीक है। अगला है लिटिल अंडमान। तो अंडमान द्वीप का सबसे दक्षिणी जो द्वीप है इसको हम बोलते हैं लिटिल अंडमान, ठीक है। तो ये सबसे दक्षिण में है। सबसे दक्षिण मतलब अंडमान निकोबार के सबसे दक्षिण में नहीं है बच्चों, जो अंडमान द्वीप समूह है उसका दक-, सबसे दक्षिणी द्वीप है लिटिल अंडमान, ठीक है। तो अंडमान द्वीप समूह में बच्चों चार प्रमुख द्वीप आपको याद रखना है, उत्तरी अंडमान, मध्य अंडमान, दक्षिणी अंडमान और लिटिल अंडमान। उत्तरी अंडमान की विशेषता क्या थी कि यहाँ पर इसकी सबसे ऊंची चोटी सैडल पीक स्थित स्थित है 732 मीटर, ठीक है। दूसरा हमने देखा मध्य अंडमान। मध्य अंडमान की विशेषता क्या है कि ये सबसे बड़ा द्वीप है जितने भी यहाँ पर द्वीप समूह है, ठीक है। दक्षिणी अंडमान में क्या देखा कि यहाँ पर इसकी कैपिटल पोर्ट ब्लेयर स्थित और लिटिल अंडमान सबसे अंडमान का सबसे लास्ट वाला यहाँ पर द्वीप है, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक फैक्ट हमने डिस्कस किए, अभी हम और डिटेल में यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। <clears throat> अब देखिए यहाँ पर जरा मैंने एक मैप बनाया है, यहाँ पर देख लीजिए। सबसे पहले अंडमान द्वीप समूह के उत्तर में एक अन्य द्वीप है कोको द्वीप, जो कि म्यांमार के नियंत्रण में है, ठीक है। अब यहाँ से भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, है ना, तो इसको समझ लीजिए थोड़ा। देखिए ये है हमारा अंडमान निकोबार द्वीप समूह, ठीक है। ये मैंने सर्कल बना दिया। यहाँ पर आपको एक देश दिख रहा होगा, ये यहाँ पर एक ये देश है जिसका नाम है म्यांमार, है ना। पहले इसको बर्मा के नाम से जानते थे, भारत के पूर्व में आपको देखने को मिलेगा। तो म्यांमार के दक्षिण में म्यांमार के भी कुछ यहाँ पर द्वीप समूह है, है ना। ये रेड सर्कल बना दिए, रेड डॉट बना दिए मैंने, तो इसको हम बोलते हैं बच्चों कोको द्वीप, है ना। इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं कोको island या फिर कोको द्वीप समूह। क्या बोलते हैं, कोको द्वीप समूह, जो कि म्यांमार के नियंत्रण में है, जो कि म्यांमार के अंतर्गत आते हैं। अब आपको याद रखना है आजादी के टाइम ये हमारे पास ही थे, लेकिन हमने इसको म्यांमार को एज अ गिफ्ट दिया था, ठीक है।
म्यांमार को एज अ गिफ्ट दिया था कोको island, है ना। उस टाइम जो हमारे पंडित जवाहरलाल नेहरू प्रथम प्रधानमंत्री थे उन्होंने ये गिफ्ट दिया था कोको island, ठीक है। तो कोको island म्यांमार के नियंत्रण में है और यहाँ पर ये हमारा अण्‍डमान निकोबार द्वीप समूह है। अब अंडमान निकोबार का सबसे उत्तरी द्वीप द्वीप कौन सा है? उत्तरी अंडमान। यहाँ पर सबसे उत्तर में उत्तरी अंडमान है, ठीक है। तो कोको द्वीप समूह और उत्तरी अंडमान के बीच में एक जल संधि है। क्या बोला मैंने? कोको द्वीप समूह, यहाँ पर समझ लो, मान लो ये कोको द्वीप समूह है, है ना, ये कोको द्वीप समूह है और ये हमारा अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, ठीक है। तो कोको द्वीप समूह और अंडमान, है ना, नॉर्थ अंडमान बोल लीजिए, नॉर्थ अंडमान द्वीप के मध्य में एक जल, एक क्या है, चैनल है जिसको हम बोलते हैं कोको चैनल। कोको चैनल काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार यहां से एग्जाम में क्वेश्चन आता है, ठीक है, कोको चैनल। अब एक चैनल क्या होता है सबसे पहले ये समझ लीजिए। मान लीजिए कोई एक जलीय निकाय है, ठीक है, कोई एक ये जलीय निकाय है, कोई भी सागर है, कोई महासागर है, ऐसा समझ लीजिए कोई जलीय निकाय। इस जलीय निकाय में दो अलग अलग द्वीप हैं, एक द्वीप ये है और एक द्वीप ये है, ठीक है। तो ये जो जलीय निकाय इन दो द्वीपों को या फिर इन दो स्थलीय भागों को अलग कर रहा है, इसको ही हम चैनल बोलते हैं, ठीक है। तो ये बंगाल की खाड़ी का क्षेत्र है, बंगाल की, की खाड़ी में एक और कोको चैनल है और एक और उत्तरी अंडमान है, ठीक है। तो इसमें जो बीच में ये चैनल है, जो ये जलीय निकाय है, इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे कोको चैनल। तो एग्जाम में क्वेश्चन आता है कोको चैनल कहाँ स्थित है, तो कोको चैनल उत्तरी अंडमान और कोको द्वीप समूह के मध्य में है। कोको चैनल और उत्तरी अंडमान को ये अलग करता है, सेपरेट करता है, ये बात आपको याद रखना है, ठीक है। I think समझ में आया होगा। देख लीजिए वही चीज लिखिए, कोको द्वीप स्थित है जो कि म्यांमार के नियंत्रण में, ठीक है। कोको चैनल सबसे पहले याद रखना कि कोको किसके नियंत्रण में है, म्यांमार के नियंत्रण में, लेकिन म्यांमार ने वर्तमान में इसको चीन को दे रखा है और चीन यहाँ पर अपना बेस वगैरह भी बना रहा है, है ना, एयरवेज वगैरह बना रहा है, ठीक है। तो ये कोको द्वीप अभी मैंने आपको बता दिया उत्तरी अंडमान और कोको द्वीप के मध्य में है। इसके अलावा अंडमान सागर देख लीजिए, अंडमान सागर। अब देखिए ये पूरी बंगाल की खाड़ी है हमारी, बंगाल की खाड़ी में ये हमारा अंडमान निकोबार द्वीप समूह है। एक मिनट रुकिएगा, ये पूरी हमारी क्या है, बंगाल की खाड़ी है। बंगाल की खाड़ी में ये हमारा अंडमान निकोबार द्वीप समूह है। यहाँ पर ये म्यांमार है और यहाँ पर ये आपको थाईलैंड देखने को मिलेगा, ठीक है, थाईलैंड वगैरह ये देखने को मिलेगा। तो इनके बीच में जो ये जलीय निकाय है ये वाला, ठीक है, ये मैंने आपको लाइन बना दी, तो इसको हम बोलते हैं अंडमान सी। क्या बोलते हैं बच्चों? अंडमान सी, मतलब अंडमान के पूर्व में या फिर अंडमान निकोबार आइलैंड जो है हमारा द्वीप समूह है, इसके पूर्व में, म्यांमार के दक्षिण में और थाईलैंड के पश्चिम में, ठीक है, जो ये सागर आपको देखने को मिलेगा ये वाला, इसको हम बोलते हैं अंडमान सागर या फिर अंडमान सी। तो ये बात भी आपको याद रखना है, अंडमान सागर अंडमान के पूर्व, म्यांमार के दक्षिण और थाईलैंड के पश्चिम में आपको देखने को मिलता है, ठीक है। आपको याद रखना है यहाँ पे बंगाल की खाड़ी और इसी का अंतर्गत ये अंडमान सागर भी आता है। चलिए आगे डिस्कस करने से पहले थोड़ा सा आपको अपडेट दे दूं कि यदि आप एसएससी की तैयारी कर रहे हैं या फिर एसएससी से रिलेटेड किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, एसएससी के लिए हमारा लाइव बैच बिल्कुल लाइव है, है ना। आपको करना क्या है, Root application को डाउनलोड कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और वहां पर आप सारी डिटेल देख सकते हैं। यहाँ पर हमारी जितनी भी आपको एक्सपर्ट, जितनी भी हमारी यहाँ पर एक्सपर्ट फैकल्टी है, मैथ्स हो गया, रीजनिंग हो गया, जीके जीएस हो गया, इंग्लिश हो गया, सारे सब्जेक्ट आपको यहाँ पर टीच करेगी और गाइड करेगी एग्जाम से रिलेटेड। इसके अलावा बच्चों यदि आप डी एस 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 सी, ठीक है, ये कूपन कोड है हमारा D S S S C coupon code, यदि आप यूज करते हैं तो आपको एक्स्ट्रा पाँच सौ रुपये का यहाँ पर डिस्काउंट देखने को, ठीक है, तो कूपन कोड यूज करना मत भूलना। इसके अलावा यदि आप मुझसे ज्योग्राफी पढ़ना चाहते हैं, इंटरेस्टिंग तरीके से ज्योग्राफी के कॉन्सेप्ट क्लियर करना चाहते हो, तो ज्योग्राफी का भी मेरा यहाँ पर फाउंडेशन बैच बिल्कुल लाइव है, आप मुझसे वहाँ पर ज्योग्राफी पढ़ पढ़ सकते हैं। इंडियन ज्योग्राफी हो, वर्ल्ड ज्योग्राफी हो, कोई सी भी ज्योग्राफी हो, वहाँ पर आप मुझसे पढ़ सकते हैं, ठीक है। चलिए, इसके अलावा अलग अलग एक्सपर्ट फैकल्टी भी आपको अलग अलग सब्जेक्ट वहाँ पर पढ़ा रही है, तो अभी आप Root application को डाउनलोड कीजिए, बाकी डिटेल आपको वहाँ पर। इसके अलावा अभी दिवाली के का स्पेशल डिस्काउंट भी चल रहा है, तो आप अभी course अवेल करके फ़ायदा उठा सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। <clears throat> ठीक है, अब हम बात करते हैं डंकन पास। ये डंकन पास क्या है इसको भी जरा देख लीजिए। डंकन पास क्या है, दक्षिणी अंडमान और लिटिल अंडमान, है ना। साउथ अंडमान क्या है, लिटिल अंडमान क्या है, ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। तो देखिए ये दक्षिणी अंडमान है, ठीक है, और ये लिटिल अंडमान है, ठीक है। दक्षिणी अंडमान और लिटिल अंडमान के बीच में एक करीब पैंतालीस सैंतालीस किलोमीटर चौड़ा एक जलीय निकाय है जिसको हम डंकन पास बोलते हैं, जो अंडमान सागर और बंगाल की खाड़ी को कनेक्ट करता है, ठीक है। या एक प्रकार की जल संधि है, आप ऐसा समझ लीजिए। देखिए डंकन जल संधि भारत के अंडमान व निकोबार द्वीप समूह में रटलैंड द्वीप को छोटे अंडमान से, ठीक है। अब ये रटलैंड द्वीप कहाँ से आ गया थोड़ा सा मैं आपको बताऊंगा। देखिए ये हमारा दक्षिणी अंडमान है बच्चों, है ना। दक्षिणी अंडमान मैंने आपको अभी बताया था, और दक्षिणी अंडमान का जो यहाँ पर आप देख रहे हैं, ठीक है, ये देखिए ये एक द्वीप है जिसको हम बोलते हैं रटलैंड island, रटलैंड island, और ये है दक्षिणी अंडमान, ठीक है। दक्षिणी अंडमान के अंतर्गत ही एक द्वीप है रटलैंड island, और यहाँ पर ये लिटिल अंडमान है, ऑलरेडी हम पढ़ करके आए हैं। तो रटलैंड island और लिटिल अंडमान के बीच में एक ये जलीय निकाय है जिसको हम बोलते हैं डंकन पास, जो कि अंडमान सागर और बंगाल की खाड़ी को जोड़ता है। इसके अलावा दक्षिणी अंडमान और लिटिल अंडमान को सेपरेट करता है, या फिर रटलैंड island और लिटिल अंडमान को अलग करता है। तो ये बात आपको याद, ठीक है। 48 किलोमीटर लगभग लंबी ये जल संधि है, आपको याद रखना, एक प्रकार की जल संधि है, स्ट्रेट है, ठीक है। इसके अलावा पोर्ट ब्लेयर अण्‍डमान निकोबार द्वीप समूह का सबसे बड़ा बंदरगाह है, ठीक है। जो अंडमान निकोबार जो पोर्ट ब्लेयर है बच्चों, इसकी कैपिटल यहाँ पर आपको दक्षिणी अंडमान में देखने को मिल जाएगी यहाँ पर, ठीक है। तो ये सबसे बड़ा पोर्ट भी है और इसकी कैपिटल भी है, ये आपको याद रखना है। साउथ अंडमान के अंतर्गत या फिर दक्षिणी अंडमान द्वीप के अंतर्गत ये आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ से आ जाएगा, डंकन पास पूछ लेगा कहाँ पर स्थित है, सबसे बड़ा बंदरगाह पूछ लेगा, कैपिटल पूछ लेगा, तो कैसा भी क्वेश्चन आ सकता है, आपको प्रिपेयर रहना है, ठीक है। आगे बात करते हैं। अब दक्षिण एशिया या फिर हमारे भारत का एकमात्र जो सक्रिय ज्वालामुखी है तो हम बोलते हैं बैरन island है ना, एक बैरन द्वीप है जो कि ज्वालामुखी के द्वारा बना हुआ है, ठीक है। तो देखिए बैरन द्वीप एक सक्रिय ज्वालामुखी है जो कि भारत का एकमात्र और पूरे दक्षिण एशिया, पूरा दक्षिण एशिया जो हमारा है, साउथ एशिया है, उसका एकमात्र जो सक्रिय ज्वालामुखी है वो बैरन island है, बैरन द्वीप है, ठीक है, जो कि ज्वालामुखी के द्वारा निर्मित है। यहाँ आप इमेज में देख सकते हैं, आपको याद रखना है भारत का ही नहीं पूरे दक्षिण एशिया, साउथ एशिया का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है, आप देख सकते हैं, ठीक है। लास्ट बच्चों 2005 में यहाँ पर उद्गार हुआ था, विस्फोट हुआ था इसमें, जिससे अभी तक लावा बाहर निकल रहा है। देखिए सक्रिय ज्वालामुखी या फिर एक्टिव वॉल्केनो क्या होते हैं, ऐसे ज्वालामुखी जिससे अक्सर या फिर लगातार लावा बाहर आता रहता है, उसमें उद्गार होता रहता है। एक बार इसे मान लीजिए इसमें 2005 में विस्फोट हुआ है, तो तब से अब तक लावा निकल रहा है, गैसें निकल रही हैं, है ना, तो इसको हम बोलते हैं एक्टिव वॉल्केनो। इसके अलावा दक्षिण एशिया का भी एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है, याद रखना है। अब कमेंट में आप मुझे बताइए साउथ एशिया या फिर दक्षिण एशिया के अंतर्गत कौन-कौन से देश आते हैं, ठीक है, कमेंट में जरूर इसका आंसर देना आप मुझे। इसके अलावा एक और ज्वालामुखी है बच्चों, नारकोंडम, जो कि एक सुषुप्त ज्वालामुखी है, शांत ज्वालामुखी है, सुषुप्त है मतलब ये ज्वालामुखी द्वीप है, मतलब इसके पास ही आपको बैरन के पास ही नारकोंडम भी देखने को मिल जाएगा। तो एग्जाम में अक्सर क्वेश्चन आते हैं कि भारत में कौन-कौन से ज्वालामुखी स्थित हैं या फिर कौन सा सक्रिय ज्वालामुखी, कौन सा सुषुप्त ज्वालामुखी है। तो नारकोंडम सुषुप्त ज्वालामुखी है और जो बैरन द्वीप है ये सक्रिय ज्वालामुखी है, दोनों ही अंडमान निकोबार आइलैंड के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। एक यहाँ पर बच्चों उत्तरी सेंटिनल द्वीप है, आपको याद रखना है, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे दक्षिणी अंडमान है, है ना, रटलैंड island है। इसी के आप यदि पश्चिम में जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक नॉर्थ सेंटिनल island देखने को मिलेगा, है ना। क्या नाम है द्वीप का? North sentinel island. इसकी विशेषता क्या है? यहाँ पर एक जनजाति रहती है लगभग 2000 वर्षों से, है ना, ऐसा पता लगाया गया है अध्ययन के अनुसार कि करीब 2000 वर्षों से यहाँ पर एक जनजाति रह रही है जिसका नाम है सेंटिनलीज या फिर सेंटिनल जनजाति, ठीक है। अब ये जो जनजाति है बच्चों इस सेंटिनल island में रहती है, नॉर्थ सेंटिनल island में रहती है और मानव मतलब विकास की मुख्य धारा से या फिर पूर्णतः कटी हुई है, है ना, मतलब बाहरी दुनिया से ये पूर्णतः कटी हुई है। यदि कोई यहाँ पर जाने की कोशिश भी करता है तो ये उसको छोड़ते नहीं है, क्योंकि ये डर जाते हैं और उनको वहां पर ही खत्म कर देते हैं, मार डालते हैं। अक्सर न्यूज़ में रहती है ये, है ना। अभी कुछ टाइम पहले किसी एक अमेरिका अमेरिकी को भी मार दिया था, वो इनसे मिलने गए थे, बात करने गए थे, है ना। तो कोई भी बाहरी दुनिया के लोग इससे कांटेक्ट नहीं कर सकते हैं, ये अपनी दुनिया में रहना पसंद करते हैं। इस प्रकार के छोटे कद के।
होते हैं ये, है ना, आप देख सकते हैं इमेज में। तो देखिए अंडमान द्वीप समूह का एक ये द्वीप है उत्तरी सेंटिनल, नॉर्थ सेंटिनल। यहाँ सेंटिनली जनजाति निवास करती है, बाहरी लोगों से शत्रुता पूर्व पूर्ण व्यवहार करते हैं, है ना। बाहरी लोगों से शत्रुवत व्यवहार करते हैं का मतलब ये है कि ये नहीं चाहते कि इनकी लाइफ में कोई और इंटरफेयर करे, इनको नहीं है पसंद, ये उनसे डरते हैं, ये बाहरी दुनिया से बिल्कुल कटे हुए हैं, ठीक है। इसके अलावा प्रशासनिक रूप से यह दक्षिणी अंडमान जिले के अंतर्गत आता है। ये साउथ अंडमान है, अच्छे से मैंने आपको समझाया है, इसके अंतर्गत ये नॉर्थ सेंटिनल island आता है, ठीक है। तो याद रखना है इसकी लोकेशन कहाँ पर। आगे एक और प्रमुख चैनल है बच्चों, दस डिग्री चैनल, ठीक है। अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन आता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। ये क्या करता है, अंडमान द्वीप समूह को निकोबार द्वीप समूह से अलग करता है, या फिर छोटे अंडमान को, है ना, छोटा अंडमान, छोटा अंडमान को कार निकोबार, कार निकोबार से अलग करता है, ठीक है। जो ये टेन डिग्री चैनल है बच्चों, यहाँ पर आप मैप में देख लीजिए, मैप में मैंने आपको बताया है, ठीक है। यह है छोटा अंडमान, है ना, आप देख पा रहे होंगे, और यह है कार निकोबार, है ना, लिटिल अंडमान और कार निकोबार के मध्य में दस डिग्री। अब ये दस डिग्री चैनल का है, एक जलीय निकाय है और दस डिग्री अक्षांश रेखा के आसपास यहाँ पर ये स्थित है, ठीक है। तो टेन डिग्री चैनल इसको इसलिए बोलते हैं <clears throat> क्योंकि ये मतलब अभी मैंने आपको चैनल समझाया ना, चैनल क्या होता है, जो दो स्थलीय भागों को <clears throat> अलग करता है, ठीक है। तो टेन डिग्री चैनल लिटिल अंडमान और कार निकोबार के मध्य में है, आपको याद रखना है। कई बार यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आता है, या फिर छोटा अंडमान कार निकोबार, या फिर अंडमान और निकोबार भी एग्जाम में क्वेश्चन, एग्जाम में ऐसा पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए <clears throat> अब देखिए यहाँ पर एक राष्ट्रीय उद्यान या फिर नेशनल पार्क भी है, South Button National Park. South Button National Park exam में क्वेश्चन आता है, भारत का सबसे छोटा स्मॉलेस्ट नेशनल पार्क कौन सा है? तो साउथ बटन नेशनल पार्क बच्चों सबसे छोटा नेशनल पार्क है, 0.03 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल पर वही फैला हुआ है, भारत का स्मॉलेस्ट सबसे छोटा नेशनल पार्क। देखिए लिटिल अंडमान द्वीप के पास, छोटा अंडमान जो है लिटिल अंडमान है, यहाँ पर देखिए ये लिटिल अंडमान है, यहाँ पर ही आपको ये साउथ बटन नेशनल पार्क देखने को मिलेगा, जो कि भारत का सबसे छोटा नेशनल पार्क है, 0.03 वर्ग किलोमीटर पर ये फैला हुआ है। अब आप मुझे कमेंट में बताइए कि भारत का सबसे बड़ा नेशनल पार्क कौन सा है, ठीक है, सबसे बड़ा नेशनल पार्क कौन सा है और उसका एरिया भी आप मुझे कमेंट में बताना, ठीक है। इसके अलावा भारत का सबसे पहला नेशनल पार्क कौन सा है ये भी आप मुझे कमेंट में जरूर बताना, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको याद रखना है, यहाँ पर ही आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा बच्चों अंडमान निकोबार में मैंने आपको बताया था लगभग 86% एरिया यहाँ पर जंगलों से कवर है, वनों से कवर है। तो यहाँ पर लगभग 9 नेशनल पार्क हैं, 9 राष्ट्रीय उद्यान है और 96 वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या फिर वन्यजीव अभ्यारण्य है, ठीक है। तो ये भी थोड़ा सा दिमाग में रख लेना कि 9 नेशनल पार्क और 96 वन्यजीव अभ्यारण्य है, ठीक है। इसके अलावा इसका लगभग 86% हिस्सा हमेशा जंगलों से घिरा हुआ, मतलब घिरा हुआ होता है, मैक्सिमम पार्ट इसका 86%, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये बच्चों था हमारा अंडमान निकोबार, अंडमान द्वीप समूह खासतौर पर। अब हम बात करते हैं निकोबार द्वीप समूह के, ठीक है। अभी तक हमने जितने भी पॉइंट डिस्कस किए ये अंडमान द्वीप समूह के डिस्कस किए। निकोबार की बात करें तो निकोबार द्वीप समूह के अंतर्गत तीन मुख्य द्वीप आते हैं, है ना। जैसे हमने अंडमान में चार देखे थे, वैसे यहाँ पर भी तीन मुख्य द्वीप है। कौन कौन से हैं? कार निकोबार, लिटिल, लिटिल निकोबार और ग्रेट निकोबार। ये मैंने आपको बताया भी था स्टार्टिंग में। तो देखिए यहाँ पर सबसे दक्षिण में ग्रेट निकोबार देखने को मिलेगा, लिटिल निकोबार देखने को मिलेगा और यहाँ पर कार निकोबार देखने को मिलेगा। तो ये कुछ प्रमुख द्वीप हैं, इसके अलावा भी बहुत सारे द्वीप हैं, ठीक है। ग्रेट निकोबार जो सबसे दक्षिण में स्थित है, यहाँ पर ही आपको इंदिरा पॉइंट देखने को मिलेगा, जो भारत का सबसे दक्षिणी सुदूरस्थ दक्षिणी बिंदु है, ठीक है। चलिए इसके कुछ पॉइंट देख लेते हैं। <clears throat> देखिए भारत का दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट ग्रेट निकोबार पर ही स्थित है। अभी मैंने बताया जिसका नाम पिग्मेलियन पॉइंट, इसको पिग्मेलियन पॉइंट और पार्सन्स पॉइंट भी कहा जाता है, पार्सन्स पॉइंट भी कहा जाता है इसको, पार्सन्स पॉइंट या फिर पिग्मेलियन पॉइंट के भी नाम से जाना जाता है। भारत का सुदूरस्थ दक्षिण बिंदु है, आपको याद रखना है, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं निकोबार द्वीप समूह का सर्वोच्च शिखर माउंट थुलियट, ठीक है। अभी हमने देखा था अंडमान निकोबार का ओवरऑल जो सबसे ऊंचा बिंदु है बच्चों वो क्या है? सैडल पीक है। क्या है? सैडल पीक है। लेकिन जो निकोबार द्वीप समूह है दक्षिण वाला, इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? माउंट थुलियर है, 642 मीटर। तो ये बात भी आपको याद रखना है। और उसकी कितनी थी? 732 मीटर। 732 मीटर किसकी थी? सैडल पीक की। तो इसकी ऊंचाई भी आपको याद रखना है, ठीक है। सैडल पीक की 732 है और माउंट थुलियट जो कि निकोबार द्वीप समूह का सबसे ऊंचा पॉइंट है, 642 मीटर इसकी हाइट है। इसके अलावा ग्रेट चैनल आपको याद रखना है, ग्रेट निकोबार और सुमात्रा के मध्य में स्थित है। देखिए ग्रेट निकोबार ओवरऑल सबसे लास्ट वाला द्वीप है, है ना। यहाँ पर इंदिरा पॉइंट भी है और इसके बीच में है ग्रेट चैनल, और यहाँ पर आपको सुमात्रा देखने को मिलेगा जो इंडोनेशिया का एक द्वीप है। तो इंडोनेशिया और ग्रेट निकोबार के मध्य में ग्रेट चैनल है, आपको याद रखना है। यहाँ से भी एग्जाम में क्वेश्चन कई बार पूछे, ठीक है। तो बच्चों यह था हमारा अंडमान निकोबार द्वीप समूह। जितने भी पॉइंट यहाँ से एग्जाम में आ, आ सकते हैं वो सारे मैंने आपको यहाँ पर कवर किए हैं, इंपॉर्टेंट फैक्ट बताए हैं, ठीक है। एग्जाम के दृष्टिकोण से काफी इंपॉर्टेंट है। I think आपको चीजें क्लियर हुई हो। तो फिलहाल आज के लेक्चर में इतना ही। इसका हम एक एमसीक्यू सेशन भी लाएंगे, इसमें हम जहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं बार बार वो वाले क्वेश्चन कवर करेंगे, ठीक है। तो इसके अलावा यदि आप मुझसे ज्योग्राफी पढ़ना चाहते हैं तो Root application पर ज्योग्राफी पढ़ सकते हैं। तो मुलाकात होगी बच्चों अगले बेहतर लेक्चर में। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। तब तक के लिए धन्यवाद, अपना ख्याल रखें, जय हिंद।